हलो फ्रेंड पॉपुलर टीवी सीरियल गुम है किसी के प्यार में के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि सभी को इशान ने रिसेप्शन पार्टी के लिए दिया डामन का नेकलिस तो वहीं इशान के तौफे को देखकर उड़े धूरवा और अक्का साहिब के ओश जी हाँ दोस्तों अब आप देखेंगे कि जहां इशान रिसेप्शन पार्टी के लिए सभी को सब के सामने एक डामन का नेकलिस देते हुए नजर आने वाला है तो वहीं इशान के इतने महंगे तौफे को देखकर अक्का साहिब के तो ओश यूर जाएंगे जहां रिवा को काफी ज़ादा बुरा लग रहा होता है कि आज सभी की जगा मेरा और इशान का रिसेप्शन हो रहा होता तो वहीं रिवा ये सब कुछ बरडाश नहीं कर पाती है और दुक्यों कर वहाँ से चली जाती है ललब शो के अपकमिंग ट्रैक में बाप देखेंगे कि जहां दूरवा अपनी चाल चलने में कामयाब हो जाती है और जिसके चलते अक्का साहिब सभी को सजा तक सुना देती है कि अब से तेरा कॉलिज जाना बंद और जब तक तुम लोगों का रिसेप्शन नहीं हो जाता तब तक ये लड़की इस घर के बाहर एक कदम नहीं रखेगी जहां सभी बुरी तरह से शौक रो जाती है कि जब की मैंने कोई गलती नहीं की तो मुझे सजा किस बात की मिल रही है तो वहीं सभी भी अपना फैसला सुना देती है कि मेरे सपने मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है उसे इसलिए मैं किसी को हक नहीं दूँगी मेरे सपने को कुछलने का वैल लब शो के अपकमिंग ट्रैक में बाप देखिंगे कि जहां सभी गुस्से में अपने कमरे में आजाती है तो वहीं इशान सभी को समझाने की कोशिश करता है और कहता है कि सभी तुम्हें बड़ो की बात माननी चाहिए अकासा है वे इस घर की बड़ी हैं अगर वो कह रही है कि तुम कॉलेज मत जाओ तो तुम रिसेप्शन तक मत जाओ ना जहां इशान की बाते सुनक कि सभी को तगड़ा जटका लगता है और वो कह देती है कि मुझे आप से यह उमीद नहीं ती शान सथ यह तो आप भी जानते हैं कि मेरे लिए मेरे आई बाबा का यह सपना पूरा करना है और यही मेरी लाइफ का मोटो है और मुझे आप से पूरी उमीद थी कि आप मेरे लेकिन आप तो उल्टा मुझे ही समझाने आ गए तो वहीं दोस्तों अब रिशेप्टन पार्टी में कौन जबरा धमाल होता है यह जानने के लिए बने रही है हमारे साथ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें